रितमबरा प्रग्या का मतलब है कि आप ध्वनी और आकार के बीच के संबंथ को देख पा रहे हैं। भारती शास्त्री संगीत में उन्होंने ध्वनी की इस क्षमता को कुछ हैसाथ तक हो जा है कि वो अपनी इच्छा नुसार कोई भी मूट पैदा कर सकते हैं। अगर आप बस ऐसे बैठें तो रितमबरा प्रग्या पैदा हो जाएगी। आपके साथ जबरदस चीजे होंगी। बूद का एक विशेश आयाम होता है जिसे रितमबरा प्रग्या कहते हैं। रितमबरा प्रग्या प्रग्या मतलब है बूद। रितमबरा प्रग्या यानि रितमबरा प्रग्या का अर्थ है कि आप ध्वनी और आकार के बीच के संबंध को देख पा रहे हैं। हम शायद आप में से कई लोगों के साथ इस पर बात कर चुके हैं। यदि आप किसी ध्वनी को ओसिलो स्कोप जैसे ध्वनी मापने वाले उपकरण में फीड करते हैं, तो हर एक ध्वनी एक आकार या एक पैटर्न बनाती है. आज ये बात सभी जानते हैं कि हर एक ध्वनी का एक अलग पैटर्न होता है. काफी शांदार प्रयोग किये जा चुके हैं. लेकिन सबसे आसान ये होगा, अगर आप सिर्फ एक धातू की शीट लें और एक, मान लीजे एक, इसके नीचे एक स्पीकर रखें और एक खास प्रकार की ध्वनी बजाएं. अगर आप उस पर कुछ हलके दाने, जैसे रेत या कुछ और रखें, तो आप देखेंगे, वो दाने एक विशेश तरह से खुद को व्यवस्तित कर लेंगे. या अगर आपके पास एक अच्छा टोनोमीटर है, जहां आप हर्ट्स को कंट्रोल कर सकें, तो बिलकुल अलग पैटर्न बनेंगे. नहीं तो, आपको ये करने की ज़रूरत नहीं है. मुझे लगता है कि यदि आप इंटरनेट पर देखें, तो मुझे यखीन है कि इस तरह के कई प्रयोग होंगे, जहां आप देख सकेंगे, हर तरह की ध्वनी के लिए अलग आकार उबरते हैं. तो हर ध्वनी के साथ एक आकार जुड़ा होता है. इसी प्रकार हर एक आकार के साथ एक ध्वनी जुड़ी होती है. अब ये कैसे पता करें? प्रश्नी ये उठता है. कैसे पता करें कि कौन सा आकार सही है? मेरा मतलब है एक खास प्रकार की ध्वानी को आकर्शित करता है या एक निश्चित प्रकार की ध्वानी को दर्शाता है बोद के इस आयाम को रितंबरा प्रग्या कहते हैं बिना किसी प्रिष्ठ भूमी के इसके बारे में बात करने से ये थोड़ा मजाकिया बन जाएगा क्योंकि जरूरी समझ के बिना अचाना का अगर میں किसी नई चीज़ के बारे में बात करूँ इसका कोई मतलब नहीं रह जाएगा आईए इसे ऐसे समझते हैं अगर आप संगीत सुनते हो बात संगीत में मौजूद शब्दों की नहीं है मान लीजे कि आपके वल आवाज या एक वादे अंतर सुनते हैं क्या आपने देखा है कि अलग-अलग ध्वनियां आपके उपर अलग-अलग असर डालती है एक खास ध्वनी आप में प्रेम की भावना लाती है दूसरी ध्वनी आपको शान्ती देती है कुछ ध्वनियां चाती हैं कि आप जूम उठे अलग-अलग चीजें सिस्टम पर तरह-तरह के असर डालती है भले ही आप एक जागरुट शोता न भी हों फिर भी ऐसा हो सकता है कहीं कोई लए बद्ध संगीत बजा रहा है लोक संगीत या मान लीजे की रॉक म्यूजिक चल रहा है आप वास्ताव में नहीं सुन रहे हैं आप बैटकर अकबार पढ़ रहे हैं शरीर हिलना चाता है ये पहला संकेत की इनरत्य करना चाता है भारती शास्त्री संगीत में उन्हें ध्वनी की इस क्षमता को कुछ इस हद तक हो जा है कि वो अपनी इच्छा से कोई भी मूड बना सकते हैं इसका कुछ अनुभव करने के लिए अगर आप चीज है इसमें कोई जोखिम नहीं है आपको ऐसा संगीत सुनना चाहिए जिसमें शब्द ना हो इसका मतलब यह नहीं है कि आप लिफ्ट वाला संगीत सुनने लगें उस तरह का नहीं कुछ लोग ध्वनियों के विभिन्न स्तरों की खोच कर रहे हैं चीजों को व्यक्त करने के विभिन्न तरीके जिसमें शब्द ज्यादा नहीं है कुछ शब्द हो भी सकते हैं भारती शास्त्री संगीत ऐसा है पस्चिमी शास्त्री संगीत भी कुछ हद तक ऐसा है पर उसमें वाद्दे अंतर ज्यादा होते हैं कम से कम ज्यादा आवाज नहीं है यदि आप ध्वनी पर आधारित संगीत सुनें जिसमें ज्यादा शब्द न हो तो कुछ हद तक आप इस पर अपनी पकड़ बना पाएंगे इसे करने का एक बहतर तरीका ये होगा कि इसमें खास मंत्र हो लेकिन ये तक्नी की रूप से सही होना चाहिए संगीत को भी तक्नी की रूप से सही होना चाहिए लेकिन ये आपकी समस्या नहीं है ये संगीत कार की समस्या है आप बस सुने शास्त्री संगीत में तक्नी की रूप से सही होने के लिए सालों साल लग सकते है पर आप मंत्र काफी आसानी से सीख जाएंगे क्योंकि मंत्र सिर्फ तक्नीकी है उनमें ध्वनी की सुन्दर्ता नहीं देखी जाती आपने सुन्दर्ता को नजर अंदास कर दिया है और केवल तक्नीक को देख रहे हैं आप केवल ध्वानी के गणित को देख रहे हैं यह उस अर्थ में आसान है यदि आप इसे करना चाते हैं पर इसके लिए भी एक स्थर के ध्यान की ज़रूरत है नहीं तो, सबसे अच्छा तरीका ये है कि अगर आप स्थिर बैठना सीख जाएं बिल्कुल स्थिर आपके भीतर सब कुछ स्थिर हो जाए अगर आप बिल्कुल स्थिर बैठना सीख जाएं कुछ भी करने की कोशिश किये बिना कुछ सुनने की कोशिश किये बिना ध्यान करने की कोशिश किये बिना जाप करने की कोशिश किये बिना भगवान या शैतान या कुछ और सोचने की कोशिश किये बिना, बस ऐसे ही, अगर आप बस बैट पाएं, तो रितंबरा प्रज्या पैदा हो जाएगी. एक और तरीका, जिससे आप ध्वनियों और इसके गुण का बोध पा सकते हैं, वो है, अगर आप ऐसी जगह ढूंट पाएं, जहां मशीनों की आवाजें ना हों, और आपका फोन टिंग टिंग ना करें, चुप चाप, अगर आप पेडों, हवा, पानी के आवाजें सुन पाएं, सिर्फ प्राकृतिक ध्वनियां, अगर आप सिर्फ परियाप ध्यान दें, आपके साथ अद्भुत चीजें होंगी. अगर आप, पता नहीं अब वो वहाँ है, कि नहीं, शायद वो अब वैसा नहीं रह गया है, ये जंगल भी बनाया गया है. कई बार मैं, दक्षन भारती, आपको पता है, उष्ण कटी बंधी वर्षावनों में रहा हूँ, सबसे अधिक मैं वहाँ, लगभग तेज दिन था, मैं लगभग तेज दिन के लिए जंगलों में रहा, अकेले. उन दिनों कोई मदद नहीं होती थी, कोई सेलफोन नहीं थे, और यहां तक कि टॉर्च की रोशनी भी नहीं थी, और चौथे दिन मेरे पास जो खाना था, वो खत्म हो गया, इसलिए मैं जंगल के सहारे जिया. लगभग आठवे दिन तक मैंने, मैंने अपनी जैकेट और अपनी हाधी कमीज खो दी, क्योंकि कुछ जानवरों ने मेरे पीछा किया, कुछ ऐसा हुआ. मेरे पास आधी शर्ट और पैंट थी, और मैं चलता रहा, अब ये हाथियों वाला, बाग वाला देश है, मैंने बाग, तेन दुआ, हाथी, सबी प्रकार के, जंगली भैसे, तमाम तरह के जानवर देखे, बहुत करीब से देखे, पर आखिर में, अगर मैं पीछे मुड़ कर देखूं, कि मुझ पर सबसे बड़ा असर किसका पड़ा, वो थे कीडे, नहीं, नहीं, वो अमेरिका में टिक्स की तरह नहीं है, वो हमें काटते नहीं, वर्शावनों में, रातों में, जो और्केस्ट्रा चलता रहता है, हे भगवान, ये अब विश्वस्नी हैं, और उ जवाद हो का मतलब है, कि एक ग्रूप रुखता है, और दूसरा शुरू हो जाता है, सच में, उनके समय के समझ, हर दिन उसी समय, ठीक उसी पल, एक ग्रूप रुख जाएगा, दूसरा ग्रूप शुरू होगा, और आप नहीं जानते कि वो किस बारे में बात कर रहे हैं, सुनें, सुनें और सुनें, तो धीरे धीरे आप ध्यान देने लगते हैं, कि इसका एक पैटर्न और एक संगठन है, जो किसी भी मानव सिंफ़नी से कहीं अधिक बड़ा है, जिसे आप पा सकते हैं, कहीं ज्यादा जटिल और कहीं अधिक तीवर. इसलिए अगर आप सुनें, तो बस सुनना, सुनना, सब कुछ सुनना सीखिए, मतलब ये कि आपको बात नहीं करनी है, आप समझें? बस सुनें, आपको कुछ-कुछ समझ में आएगा, कि ध्वनी और आकार कैसे संबंधित हैं. लेकिन, अगर आप इस पर शोद करना चाहते हैं, तो एक अलग तरह की भागिदारी ज़रूरी है. पर हर चीज के लिए, एक आग्र ध्यान होना चाहिए. क्या ज़रूरी है, क्या ज़रूरी नहीं, ये मत सोचिए. जो कुछ भी सामने आए, उसे सुनना चाहिए. ये बहुत ज़रूरी है.